हंगामे के पूरे आसार। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ राहुल सौमित्र, आप देख रहे हैं Bharat Samachar. Arun Singh आज राज्यसभा के लिए अपना नामांकन करेंगे। थोड़ी देर में विधान भवन वो पहुंचेंगे, नामांकन करेंगे। इस दौरान Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath मौजूद रहेंगे और Uttar Pradesh BJP के अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह मौजूद रहेंगे। अभी BJP के राष्ट्रीय महासचिव हैं Arun Singh, दोनों डिप्टी सीएम भी मौजूद रहेंगे, यानी Dinesh Sharma और केशव प्रसाद मौर्य मौजूद रहेंगे। आप अक्सर Bharat Samachar के जरिए Arun Singh को देखते होंगे, ये हमारे पैनलिस्ट हैं, पैनल पे भी रहते हैं, बैठते हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। ये राष्ट्रीय महासचिव हैं BJP के और राज्यसभा के सांसद के लिए आज नामांकन करेंगे। मिर्जापुर के रहने वाले हैं बेसिकली, वर्तमान में भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव हैं, उड़ीसा के स्टेट प्रभारी भी हैं, जिम्मेदारी दी गई है Arun Singh को, राज्य के प्रभारी हैं। 2014 में मोदी कैंपेन में इन्हें बड़ी जिम्मेदारी मिली थी। उन्नीस सौ चौरासी में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से स्नातक हैं। 88 में दिल्ली से सीए की पढ़ाई इन्होंने पूरी की है। और इस वक्त हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, BJP दफ्तर के बाहर ही मौजूद है, विधान भवन के बाहर ही संजय सिंह चौहान। संजय, कितनी देर में नामांकन करेंगे जरा बताइए।
बिल्कुल, मैं बताऊं आपको कि कुछ ही देर में नामांकन करने Arun Singh पहुंचेंगे विधान भवन और उनके साथ सीएम, दोनों डिप्टी सीएम Dinesh Sharma और केशव मौर्य के साथ प्रदेश अध्यक्ष जो स्वतंत्र देव सिंह हैं वो भी मौजूद रहेंगे, क्योंकि राष्ट्रीय महासचिव हैं और राज्यसभा की सीट खाली हुई थी, उस जगह पर जाकर के नामांकन करेंगे, क्योंकि अरुण जेटली की जगह पर आज उसकी नामांकन की जो प्रक्रिया है कुछ ही देर पर शुरू हो जाएगी। राहुल,
एक चीज और संजय, क्या अभी कोई विपक्ष से किसी ने अपना नामांकन भरा है?
ये ये प्रक्रिया BJP पहली कर रही है और इसकी स्टार्ट हुई है। अभी विपक्ष ने किसी भी प्रकार का कोई नामांकन नहीं किया है, लेकिन BJP अभी कुछ ही देर बाद विधान भवन में पहुंचेगी और Arun Singh के साथ सीएम भी मौजूद रहेंगे और लौ लश्कर के साथ ये नामांकन पूरा किया जाएगा। राहुल जी।
बहुत शुक्रिया संजय सिंह चौहान आपका इस पूरी जानकारी के लिए। आपको ध्यान होगा अभी थोड़े दिनों पहले ही तंजीम फातिमा रामपुर से विधायक चुनी गई हैं, वो राज्यसभा के सांसद थी, वो।